हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का आपकी इस मोटिवेशनल चानल में मैं सौर शुक्ला आपको देता हूँ हर दिन मोटिवेशनल वीडियो आज मैं आपसे उन चीजों के बारे में बताना चाहता हूँ कि जो साथ बाते याप आप अपनी जिन्दगी के अंदर अपलाई करते हैं तो यकीनला आप बड़ी सफलता हासिल कर सकते हैं मैटर नहीं करता कि आप स्टूर расс bestimmt है या sport person है, या किसी job के अंदर है, किसी business के अंदर है किसी company को आपने खड़ा करने के लिए एक बीड़ा उठा है, आप कुछ भी कर रहे हैं आप सब कुछ अपने life के अंदर हासिल कर सकते हैं, आप उन सारे dreams को सच कर सकते हैं जिनके बारे में आपको आप देखते हैं, बस इन बातों को अपने जीवन के अंदर आमल में लाईएगा, इस वीडियो को पूरा देखेगा एक बात मैं आपको बता दूँ कि इस दुनिया के अंदर ऐसा कोई काम नहीं है जिसे इनसान नहीं कर सकता है बशर्ते उसको खुद पर विश्वास होना चलिए, जो साथ बाते आज मैं आपको सिखाऊंगा, वो बहुत एहम होगी आप खुद एक मात्र ऐसे इनसान या चीज हैं, जो अपने आपको पीछे ढखेल रहे हैं जुनिया के अंदर किसी भी इनसान में, किसी भी वस्तु में, किसी भी चीज में ऐसी ताकत नहीं है, जो आपको पीछे कर दे, हमारी सोच और हम खुद ही हैं, जो हार माल लेते हैं माक्सिमम लोग, पहला इस्टेप लेने से ही कतराते हैं, वो ट्राइ नहीं करते हैं, बैबीत रहते हैं, उनको डर होता है कि लोग उनकी बातों पर विश्वास नहीं करेंगे, लोग उनका मजाब उड़ा देंगे, लोगों के दिमाख में चलता है कि क्या कहेंगे लोग, म उनकी आवकात नहीं, आवकात नहीं, यह मैटर नहीं करता है, कि लोग क्या कह रहे हैं, मैटर यह करता है, कि अपने सपनों को सच करने के लिए, आप क्या कर रहे हैं, next learning, step one is always hardest, पहला प्रयास, पहला initiative, सबसे मुश्किल काम है, इस दुनिया का सबसे मुश्किल काम है, पहला कदम चलना, क्योंकि जब आप एक कदम चल लेते हैं, तब आप अंदर से जिजग खतम कर लेते हैं, जो पहला कदम होता है, वो most confusing होता है, कई बार आपको moral को down करता है my dear friend, कई बार आपने देखा होगा, कि आपने किसी से बात करने के इक्षा रखी होगी, आपने पहला प्रयास नहीं कर पाए होगी, लेकिन यदि आपने एक बार प्रयास कर लिया, उसके बाद आप बार बार बात करना सीख गए, आपने देखा होगा, शादी के अंदर कई आप लोग डांस करने जाते हैं, लेकिन मनी-मन जिजक होती है, और डांस नहीं करते हैं, लेकिन एक बार शुरू हो गए, तो फिर लगता है कि पुरा स्टेज कोई तोड़ डा लेंगे, यस माई रखन, फर्स्ट स्टेप, ऑल्वेज हार डिस रहता है, लेकिन हा, उठाना तो पड़ेगा, कई बार रिजन यह होता है, कि हमने बड़े-बड़े गोल्स मना लिए, जिन पे हमको विश्वास ही नहीं होता है, कि हमारी इतनी प्लानिंग है, हम कर पाएंगे, इसका सबसे बड़े सलुशन है, उसको छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दीज उन सको पाने में टाइम लगता है, सफलता के लिए प्रयास लगते हैं, एक बात मैं आपको बताना चाहता, तो अपने गोल्स को दो पार्ट में डिवाइड करिए, एक बड़े गोल्स, जो में गोल्स है, उसको अलग रखे और एक छोटे-छोटे गोल्स में बाटिए, दे मैं भुपाल से दिल्ली की और जाता हूं, तो मुझे छोटे-छोटे स्टेशन को कवर करना पड़ेगा, पहले मैं सागर पहूंचूंगा, पहले मैं बीना पहूंचूंगा, उसके बाद मैं जहासी पहूंचूंगा, जहासी के बाद मैं आगरा पहूंचूंगा, बीच में हर इंसान आपको सपोर्ट नहीं करेगा आपकी लाइफ के अंदर बहुत कम लोग होंगे जो दिल से आपको सपोर्ट करने के लिए क्योंकि जब आप कुछ नया करने जाएंगे तो आप के अपने ही अखा मजाग उड़ाएंगे आपके अपनी ही आपसे कटेंगे हो सकता है कि जिलसी की एक भाब ना आ सकती है लोगों के अंदर एक बात याद रखेगा किसी के हसने से या किसी के मजाक उड़ाने से कुछ भी नहीं होता है एक बात आप हमेशा याद रखेगा कि जब भी कोई नया इतिहास रचता है लोग उस पर पहले हसते हैं इतिहास फिर रचा जाता है इसलिए ये मज़ सोची कि हर इंसान आपका सपोर्ट करेगा जब आप लाइफ में सक्सेस पूलो जाएंगे तो हर इंसान आपसे रिस्तदारी निभाने आएगा ये तो मेरे पहचान के हैं ये तो मेरे भाई हैं जब अरदस्ती के रिस्तदारी वो आपसे ढूड़ेगा लेकिन शुरुबात में आपके कोई भी इंसान साथ नहीं देगा आप कुछ बात के लिए प्रिप्यर होना चाहिए नेक्स इंग चोड़ देना चाहिए और उसके हिसाब से हमें कुछ ना कुछ अल्टरनेटिव वर्क सोच लेना चाहिए कि मैं क्या ऐसा कर दो कि इसका अल्टरनेट हो जाएगा और मैं अपने काम को सही तरीके से कर सकूँ आप अपनी लाइफ के अंदर बड़े रिस्क लिए बीना कामयाप नहीं हो सकते हैं इस दुनिया का सबसे बड़ा रिस्क है कि हम रिस्क नहीं लेते हैं एक बात याद रखेगा जिन्दगी में बड़े रिस्क बहुत इंपोर्टेंट है लाइब के अंदर जहाज जो है वो जमीन में सुरक्षित है जो एरोप्लेन है वो जमीन में सुरक्षित है हवा में जाने में रिस्क है लेकिन वो हवा में जाएगा तभी उसकी जत बन पाएगी तभी लोग उसको पहचान पाएंगे तभी उसके आने का महाद तो निकल पाएगा Yes, my dear friend, घर में बैठे रहने से हो सकता है, सुकून के दोपल आप कायट रहे होंगे लेकिन काम्याबी तो बाहर निकलने से मिलेगी कुछ करने से मिलेगी Next learning, habit and inspiration Habit जिन्दगी के अंदर अच्छे होने चाहिए कहते हैं, इंसान अपनी आदतों का गुलाब बुरी आदते बुरा जीवन, अच्छी आदते अच्छा जीवन महान आदते महान जीवन आपकी आदते जैसी होगी, वैसा ही आपका जीवन होगा इसलिए अपने जीवन में अच्छी आदतों को डबलब करिए and the most important thing अपने जीवन के अंदर वो वजह जरूर बड़ी करके रखना जो आपको काम करवाने के लिए प्रेरित करती है क्योंकि यही वो वजह होगी जो आपके लाइफ के अंदर आपको बड़ी कामयाभी दिलाएगी और एक बात याद रखेगा जो सफल लोगों की आदते हैं हाड़ वर्क करने की, डिस्सिप्लीम में रहने की पैशन्स की, उसाय की जितनी भी तमाम आदते हैं इस सब के बारे में आप जानते होगे, उन आदितों को अपने जिवन के अंदर लाइए और जो यह आपकी प्रेना है वो आपको पीछे से धक्का देगी और एक दिन आप सफलता की चोटी पे जरूर पहुँच जाएंगे माई डेट में बात पसंद आई है तो कमेंट में बताएएगा, स्वार प्रेक्लास, साइने हो जलताएएगा दो का कि बाchenा है झाल झाल झाल